KHABAR Bharatpur से है, जहां पर स्वास्थ्य विभाग की ओर से निःशुल्क थर्मल स्क्रीनिंग की जा रही है। राजीव गांधी वेलफेयर सोसाइटी पर पैसे की मांग करने के आरोप लगे हुए हैं। इसके बाद मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर कप्तान सिंह ने संस्था की ओर से कराई जा रही थर्मल स्क्रीनिंग की अनुमति को रद्द कर दिया। इसी के साथ ही आगे की कार्रवाई भी शुरू कर दी गई। आपको बता दें कि राजीव गांधी वेलफेयर सोसाइटी ने स्वास्थ्य विभाग से भरतपुर में निःशुल्क थर्मल स्क्रीनिंग करके कोरोना रोकथाम के कार्यों में अपना योगदान देने की अनुमति मांगी थी, लेकिन अब ये संस्थान विवादों में फंसती हुई नजर आ रही है, क्योंकि नगर निगम के कुछ पार्षदों ने इस संस्था के पदाधिकारियों पर रुपए मांगने का आरोप लगाया है। फिलहाल पूरे मामले की जांच जारी है।
मैंने सबसे पहले इनसे पहला क्वेश्चन ही मेरा यह था कि ये आप ये संस्था चला रहे हो सोसाइटी, इसके लिए आप एक तरफ तो मुझसे कह रहे हो कि हम किसी तरह का कोई सरकार से पैसा नहीं लेते ना सेंट्रल गवर्नमेंट से लेते, तो मैंने पूछा फिर तुम्हारा ये फंड की व्यवस्था कहाँ से होगी भाई? तुम्हारे ये अपने थर्मामीटर आएंगे, इंफ्रारेड किट भी आएंगी और सारी चीज़ें हैं। तो इन्होंने मुझे बोला था कि सब सारी व्यवस्थाएं हमारे पास हैं और ये हमारे पास डॉक्टर भी हैं और ये नर्सिंग स्टाफ है, उनके मुझे कागज भी दिखाए। तो मैंने इनको इस शर्त पे ही कहा, परमिशन दी थी कि भाई हमारे पास पर्याप्त स्टाफ है, 5 UPSC हैं, हम सब अपना कर रहे हैं, बट अगर तुम चाहते हो कि भाई हम भी इसमें कुछ योगदान करें तो आप इन शर्तों पर काम कर सकते हो। आप कहीं से भी किसी भी तरीके से कोई फंडिंग की बात नहीं करोगे, सारा सामान आपका होगा, सारा स्टाफ।